हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपका Vstar Education YouTube channel पे। एंड आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे एनओ सिग्नलिंग की, कि आपका एनओ सिग्नलिंग क्या होता है, ठीक है ना। तो ये आपका लेक्चर नंबर सेवन है। इससे पहले लेक्चर सिक्स हम कर चुके हैं। सिक्स लेक्चर में मैंने आपको काफ़ी कुछ बताया है, बेसिक टू एडवांस नॉलेज दी है। वहाँ पर मैंने आपको बताया रिसेप्टर क्या होता है, लिगेंड क्या होता है, कितने टाइप का होता है एंड आपका किस प्रकार से GPCR पाथवे रन होता है, ठीक है ना। वो सारी बात मैं आपको बता चुका हूँ। तो चलिए आइए बात करते हैं एनओ यानी कि नाइट्रिक ऑक्साइड सिग्नलिंग के पाथवे के ऊपर, ठीक है। तो ये आपकी एनओ सिग्नलिंग जो होती है एक टाइप होता है GPCR पाथवे का, एक टाइप होता है GPCR पाथवे का, जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर इसकी फुल फॉर्म होती है। अब यहाँ पर देखो होता क्या है कि ये जो आपका नाइट्रिक ऑक्साइड है ये एक प्रकार की गैस है, ये एक प्रकार की आपकी गैस है जो कि काम करती है सेकेंडरी मैसेंजर की तरह, जो कि काम करती है सेकेंडरी मैसेंजर की तरह। यहाँ पर क्या होता है देखने की कोशिश करो कि जो आपका नाइट्रिक ऑक्साइड है इसकी सिग्नलिंग के लिए आपकी जो जी प्रोटीन होती है, इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, जी क्यू अल्फा नाम की जो है वो प्रोटीन यूज होती है। एंड ये मैं आपको हर एक वीडियो में बता चुका हूं कि कौन सी जी प्रोटीन होती है, क्योंकि आपसे पूछा जाता है। तो चलिए आइए बात करते हैं कि किस प्रकार से आपकी एनओ सिग्नलिंग परफॉर्म होती है। तो देखो भाई साहब, एक तो वैसे ये आपको जो है डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है, लेकिन मैं आपको इससे नहीं समझाऊंगा, मैं आपको अपने द्वारा बना करके समझाऊंगा जिससे आपकी समझ में अच्छा है, ठीक है ना। आपकी समझ में अच्छा है, थोड़ा टाइमिंग लगेगा बट आपके समझ में कंप्लीट आने वाला है। देखो यहाँ पर मैं अब आपके लिए बना रहा हूँ डायग्राम। तो होता क्या है एक्चुअल में आपकी मैंने ये बना दी है एक सेल, ठीक है ना, ये बना दी है मैंने आपकी एक सेल। अब ये सेल आपकी एपिथेलियल सेल होती है जो कि आपकी नर्वस सिस्टम में हो सकती है या फिर आपकी मसल सेल्स मसल्स में हो सकती है, ठीक है ना। तो इस बात को याद रख लेना। अब इसके बाद क्या होता है कि यहाँ पर यहाँ पर क्या होता है आपका एक GPCR रिसेप्टर होता है। यहाँ पर आपका इस पे एक GPCR रिसेप्टर होता है इस प्रकार से, ठीक है ना, इस प्रकार से रिसेप्टर होता है। एंड इस रिसेप्टर पे आकर के अब आपका एक न्यूरोट्रांसमीटर, याद रख लेना कौन, न्यूरोट्रांसमीटर आकर के बाइंड करेगा। ये न्यूरोट्रांसमीटर जो होता है एसिटाइलिन कोलिन होता है, तो इसलिए हम इसको ए सी एच शॉर्ट फॉर्म में ए सी एच बोल देते हैं, एसिटाइलिन कोलिन, ठीक है ना, एसिटाइलिन कोलिन होता है। एंड ये आकर के यहाँ पर आपका बाइंड होगा। ये पूछा भी जाता है कि आपसे ये कौन से लूप पे बाइंड होता है, रिसेप्टर की कौन से लूप पे बाइंड होता है। तो गिन लो भाई साहब, वन टू एंड थ्री, ये आपकी थ्री लूप, ये आपकी जो लूप बनी है इनमें जो रिसेप्टर है, जो GPCR का रिसेप्टर है, वहां पर ये थर्ड पोजीशन पे आकर के बाइंड हुआ, थर्ड पोजीशन पे आकर के बाइंड हुआ है। एंड ये क्या काम करेगा दोस्तों, ये सेम आपका पीएलसी बीटा या फिर जिसको आपने आईपी थ्री डैक पाथ पे कहा था, उस पाथवे को एक्टिवेट कर देगा। जैसे कि देखो यहाँ पर समझने की कोशिश करो कि आपको, आपके पास क्या था, ट्राइमेरिक प्रोटीन थी, ट्राइमेरिक प्रोटीन थी जिसमें आपके पास तीन चीज थी, एक था अल्फा बीटा गामा, ठीक है ना, alpha beta gamma, alpha beta gamma. अब देखो यहाँ पर क्या है कि वैसे तो ये नॉर्मल कंडीशन में इनएक्टिव रहती है, लेकिन जैसे ही आपका एसिटाइल कोएंजाइम्स आया तो ये एक्टिवेट हो जाएगी, एक्टिवेट हो जाएगी, यानी कि जो इसकी अल्फा पोजीशन है यहाँ पर आपका जीटीपी लग जाएगा, यहाँ पर आपका जीटीपी लग जाएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। जैसे ही जीटीपी लगेगा तो ये अपना अलग हो जाएगी, यानी कि जो इसका अल्फा वाला पार्ट है ये अल्फा वाला पार्ट इसका अलग हो जाएगा एंड इसके ऊपर लगा हुआ है आपका जीटीपी, इसके ऊपर लगा हुआ है आपका जीटीपी। जीटीपी अब क्या काम करेगा, जीटीपी जाएगा आपका इफेक्टर के पास। आपको मैंने बताया था कि आपका इफेक्टर कौन सा है, तो इफेक्टर को याद रख लेना, ये था आपका पीएलसी बीटा, ये था आपका पीएलसी बीटा, ठीक है ना, पीएलसी बीटा जो कि एज ए एंजाइम्स की तरह काम कर रहा था, जो कि एज ए एंजाइम्स की तरह काम कर रहा था। एंड ये क्या काम कर रहा था कि ये I P three, ठीक है ना, वैसे मुझे अब इसके अंदर बनाना चाहिए तो यहाँ पर देखने की कोशिश करो, ये आपका I P three, जो आपका I P three था, सॉरी I P to था, I P to था, I P to को डिग्रेड कर रहा था, I P to को डिग्रेड कर रहा था दो भाग में, एक था आपका डैग वाला पार्ट, एक था आपका डैग वाला पार्ट जो कि हमेशा कॉन्जुगेट रहता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, एंड दूसरा था आपका I P three, दूसरा था आपका I P three. तो ये आपका I P three वाला पाथवे हो गया। अब ये I P three क्या काम करता है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर हमें किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, तो हमें इस डैग की रिक्वायरमेंट नहीं है, हमें इस डैग की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती, इस बात को याद रख लेना। इसलिए आप जब भी कभी डायरेक्ट देखते होंगे तो डायरेक्ट आपको ये आपको GPCR दे करके डायरेक्ट I P three दिखाया जाता है, ठीक है ना। जैसे कि देखो पिछले आपको पिछले उसमें दिखाया गया है डायग्राम में, यहाँ पर आपको एसिटाइलिन कोएंजाइम्स दिखाया गया है जीपी, GPCR से, एंड डायरेक्ट आपको I P three दिखा दिया गया है फास्फोलाइपेज सी के द्वारा जो है ये एंजाइम्स होता है जो कि क्रिएट करता है आपका I P three को, ठीक है ना। इतनी बात पता चली, बहुत ही अच्छी बात है। तो आपका I P three बन गया है। एंड I P three क्या काम करता है, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जाएगा एंड एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास जितने भी आपके कैल्शियम होते हैं उन सब कैल्शियम को बाहर निकलवाएगा, उन सब कैल्शियम को बाहर निकलवाएगा। तो आपके जो कैल्शियम है वे कैल्शियम रिलीज होंगे, वे कैल्शियम आपके रिलीज होंगे। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत ही अच्छी बात है। ये कैल्शियम रिलीज होंगे। कैल्शियम अब क्या काम करेगा, कैल्शियम जब रिलीज होते हैं तो ये लिगेंड गेटेड आयन चैनल, ये आपके गेटेड चैनल से रिलीज होते हैं, इस बात को याद रख लेना, गेटेड आयन चैनल से आपके रिलीज होते हैं। अब ये कैल्शियम क्या करेगा, ये एक प्रोटीन के साथ मिलकर के बाइंड हो जाएगा एंड ये बना लेगा काल्मोडुलिन। काल्मोडुलिन, आपको काल्मोडुलिन क्या होता है पिछले वाले भाग में बता चुका हूँ, जहां पर ये कैल्शियम किसी प्रोटीन के साथ मिलकर के कोई आपका या तो एंजाइम्स बना ले या फिर कोई दूसरी प्रोटीन बना ले या फिर इंटरसेलुलर रिसेप्टर की तरह भी काम करवा सकता है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के इसने जो है अब यहाँ पर एक कालमोड्यूलिन प्रोटीन, प्रोटीन बना ली, इसको बोलते हैं कालमोड्यूलिन प्रोटीन, कालमोड्यूलिन प्रोटीन इसको बोला जाएगा। एंड ये जो आपकी कालमोड्यूलिन प्रोटीन होती है, तो अब गाइज मैं यहाँ पर एक काम कर रहा हूँ, इस सेल को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है ना, इस सेल को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। ये आपकी एक ही सेल है, तो इस बात को आपको याद रखना है, ये आपकी एक ही सेल है, इस बात को आपको याद रखना है। यहाँ पर ये कालमोड्यूलिन क्या करेगा, यहाँ पर ये कालमोड्यूलिन क्या करता है कि कालमोड्यूलिन का काम आपका एक होता है जो आपका, जो आपका एल आर्जिनिन होता है, जो आपका एल आर्जिनिन होता है, जो आपका एल आर्जिनिन, आर्जिनिन होता है, इस एल आर्जिनिन को कन्वर्ट करता है, इस एल आर्जिनिन को आपका कन्वर्ट करता है आपका एनओ के रूप में, एनओ के रूप में। एक्चुअली ये जो आपका कालमोडुलिन बना है, अब इसको हम क्या बोलेंगे, याद रख लेना, ये एज ए एंजाइम्स की तरह काम करेगा। एंड अब इसको बोलेंगे हम नाइट्रिक ऑक्साइड सिंथेटेज, इसको बोलेंगे नाइट्रिक ऑक्साइड सिंथेटेज, इसको बोलेंगे नाइट्रिक ऑक्साइड सिंथेटेज। तो ये आपका जो है यहाँ पर nitric oxide N O S, nitric oxide synthetase काम करेगा, नाइट्रिक ऑक्साइड सिंथेटेज काम करेगा। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत ही अच्छी बात है। ये आपका आर जे एल आर्जिनिन को एन ओ नाइट्रिक ऑक्साइड में कन्वर्ट कर रहा है। एंड इस एन ओ, इस एन ओ के साथ यहाँ पर प्लस में आपको क्या क्या मिलेगा, तो याद रख लेना, यहाँ पर आपका सिट्रुलिन भी निकलेगा, यहाँ से आपका सिट्रुलिन भी निकलेगा, प्लस यहाँ से आपकी एक ऑक्सीजन भी निकलती है, यहाँ से आपकी ऑक्सीजन भी निकलती है। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत ही अच्छी बात है। आप थोड़ा सा इसको और आगे देखने की कोशिश करो। देखो भाई साहब, अगर ये एन ओ एस, अगर ये N O S nerve cell या फिर मसल सेल में है, तब इसको लिखते हैं स्मॉल एन एंड आपका कैपिटल एन ओ एस, ठीक है ना। एंड अगर ये एपिथेलियल सेल में है तब इसको ई, ठीक है ना, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, अगर ये एपिथेलियल सेल में है तब इसको लिखेंगे ई एन ओ एस। अगर ये नर्व सेल या मसल सेल्स में है तब हम इसको लिखेंगे S N O S N O S, ठीक है ना। इस प्रकार से हम इसको लिखेंगे। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत अच्छी बात है। अगर इतनी बात समझ में आ गई तो अब यहाँ पर हमारा कुल मिलाकर के एन ओ वन मिल गया है, एन ओ मिल गया है। ये एक प्रकार की गैस है, ये एक प्रकार की गैस है जो कि इस सेल से, ये जो मैंने सेल बनाई है आपकी, ये जो मैंने आपकी सिंगल सेल बनाई है, इस सेल से ये आराम से डिफ्यूज हो जाएगा, इस सेल से आराम से डिफ्यूज हो जाएगा। तो जो इसके पास वाली सेल होगी, जो इसके पास वाली सेल होगी, अब वहां पर ये पहुंच करके क्या काम करेगा, देखो भाई साहब, अब ये यहाँ पर एनओ आ गया है, एनओ आ गया है तो ये एक्टिवेट कर देगा जीसी, जीसी, ठीक है ना, ग्वानिलिन साइक्लेज, ग्वानिलिन साइक्लेज को एक्टिवेट कर देगा। एंड ये ग्वानिलिन साइक्लेज क्या करेगा, ये GMP याद रख लेना, ये GMP को कन्वर्ट कर देता है साइक्लिक GMP में, साइक्लिक GMP में ये कन्वर्ट कर देता है। एंड ये जो आपका साइक्लिक GMP बना है, ये जो आपका साइक्लिक GMP बना है, ये एक्चुअल में कन्वर्ट करता है आपका PKG को, PKG को आपका जो है PKG में कन्वर्ट कर देगा, protein kinase G, protein kinase G. And जब आपका प्रोटीन काइनेज जी बनेगा तो ये प्रोटीन काइनेज जी क्या काम करेगा, ये मसल्स का रिलैक्सेशन करवाने में, ब्लड की डायलेशन करवाने में, ठीक है ना, ब्लड वेसल को आपके जो है ब्लड को, ब्लड के फ्लो को बढ़ाने में ये आपका हेल्प करता है PKG, ठीक है ना, PKG आपका हेल्प करता है। तो देखो अब आपको मैं थोड़ा सा यहाँ पर समझाने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा सा और समझो। ये आपसे पूछा जाता है गाइस, ये आपसे पूछा जाता है क्या हुआ कि आपका एसिटाइल कोलिन आया, ACH आया, AC, ACH को आपका GPCR ने ग्रहण किया, GPCR receptor ने इसको अपने ऊपर लिया। अपने ऊपर लेने के बाद क्या होगा कि अब यहाँ से आपका IP3, ठीक ना, IP3 pathway चलेगा। IP3 pathway से क्या होगा कि आपका कैल्शियम रिलीज होगा, क्या आपका कैल्शियम रिलीज होगा तो CO2। And ये कैल्शियम क्या काम करेगा, ये प्रोटीन के साथ मिलकर के, ये प्रोटीन के साथ मिलकर के एक काल्मोडुलिन बना, बना लेगा। एंड जब आपकी काल्मोडुलिन बनेगी तब वो जो आपकी काल्मोडुलिन बनेगा उसको हम NO nitric oxide के नाम से जानते हैं, यानी कि NO synthetase के नाम से जानते हैं, NO सिंथे सिंथेटेज, सिंथेटेज के नाम से जानते हैं। ये NO synthetase क्या काम करेगा, ये NO synthetase आपका जो आपके पास आर्जिनिन है, जो आपके पास एल आर्जिनिन, याद रख लेना एल आर्जिनिन है, एल आर्जिनिन को कन्वर्ट कर देगा आपका सिट्रुलिन, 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 सिट्रुलिन में एंड प्लस NO2 यानी कि नाइट्रिक ऑक्साइड में, नाइट्रिक ऑक्साइड में ये आपका जो है कन्वर्ट कर देगा। एंड यहाँ पर आपकी O2 भी रिलीज होगी, यहाँ पर आपका O2 भी रिलीज होने वाली है। अब इसके बाद क्या होगा, ये दूसरी, ये आपका NO2 जो है ये दूसरे सेल में जाएगा, जहां पर ये आपका क्या काम करेगा, ये आपका GC, ये आपका GC ग्वाइनेलेज साइक्लेज नाम के एंजाइम्स, ये आपका एंजाइम्स होता है GC, ये आपका क्या है, ये आपका एंजाइम्स होता है। ये एंजाइम्स क्या काम करता है, ये आपका GMP, ये आपका जो है GMP को कन्वर्ट कर देगा साइक्लिक GMP में, साइक्लिक सॉरी साइक्लिक AMP में ये आपका कन्वर्ट कर देगा। इसको मैं सही से लिख देता हूँ, एक सेकंड रुको भाई साहब। ये आपका जो है साइक्लिक AMP में आपका कन्वर्ट कर देगा, साइक्लिक AMP में कन्वर्ट कर दूं कर देगा। लगता है मुझे यहाँ से कहीं और जाना पड़ेगा क्योंकि डिस्टर्बिंग एलिमेंट इतने होते हैं ना जिसका कुछ ठीक नहीं, जिसका कोई हिसाब नहीं। जब आपका साइक्लिक AMP में ये कन्वर्ट हो जाएगा तो ये PKG, याद रख लेना, ये आपका PKG protein kinase G को एक्टिवेट कर देगा एंड ये आपका मसल्स का रिलैक्सेशन में, ब्लड के डायलेशन में ये आपका हेल्प करते हैं, ठीक है ना। तो ये आपका पूरा का पूरा NO signalling होता है। यहाँ पर यहाँ पर एसिटाइलिन कोलिन नाम का जो न्यूरोट्रांसमीटर।
होता है वो यहाँ पर परफॉर्म करता है, ठीक है ना। तो अब आपके समझ में आई होप अब ये साइकिल आ जाएगी। अब इसको देखने की कोशिश करो कि आपका क्या था, आपकी एक सेल थी, इस सेल में क्या हुआ कि आपका GPCR रिसेप्टर प्रेजेंट थे। अब यहाँ पर आपकी एसिटाइलिन कोलिन आएगी, जब एसिटाइलिन कोलिन आएगा तो यहाँ पर ये क्या काम करेगा, ये आपकी PLC beta, PLC beta, PLC beta pathway को एक्टिवेट कर देगा, जहां से आपको आईपी थ्री, आईपी थ्री मिलेगा। आईपी थ्री क्या काम करेगा, कैल्शियम को रिलीज करवाएगा, कैल्शियम को रिलीज करवाएगा। जब ये कैल्शियम को रिलीज करवाएगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, तो ये वहां पर जाकर के अब आपका कैल्शियम सेल के अंदर आ जाता है, साइटोसोल में आ जाता है। साइटोसोल में आएगा तो ये प्रोटीन के साथ मिल जाएगा, प्रोटीन के साथ मिलने के बाद ये काल्मोडुलिन बनाएगा एंड कैल्शियम प्लस काल्मोडुलिन यानी कि वो प्रोटीन आपका जो है एज ए वर्क करती है एनओ सिंथेटेज की तरह, एनओ सिंथेटेज की तरह वर्क करती है। अब ये जो आपका एनओ सिंथेटेज होता है ये आपका एल आर्जिनिन को, एल आर्जिनिन को सिट्रुलिन में कन्वर्ट कर देगा, एल आर्जिनिन को सिट्रुलिन में कन्वर्ट कर देगा। सॉरी, यहाँ पर ओ टू निकलता है, यहाँ पर ओ टू की रिक्वायरमेंट होती है, यहाँ पर ओ टू की रिक्वायरमेंट होती है। तो इतनी बात आप समझ लेना। यहाँ पर देखो आपका क्या क्या बनना है, तो यहाँ पर आपका सिट्रुलिन बनेगा प्लस नाइट्रिक ऑक्साइड बनेगा, सिट्रुलिन प्लस नाइट्रिक ऑक्साइड मिलेगा। अब ये नाइट्रिक ऑक्साइड जो है सेल से डिफ्यूज होकर के जो इसके आसपास वाली सेल है केवल और केवल उनमें काम करेगा। ये ऐसा नहीं कि ये सब जगह जा करके काम करेगा, ये केवल वहां पर काम करेगा जहां पर इसकी जो है मतलब थोड़ी सी जगह में से, अगर ये सेल है तो इस सेल में इससे डिफ्यूज होगा एंड ये थोड़ी बहुत जगह में ही काम करने वाला है। ऐसा नहीं कि ये सभी में जाकर के काम करे, क्योंकि ऐसा होता है जैसे ये सेल के बाहर निकलेगा, अगर ये पहली बात तो इसकी जो हाफ लाइफ होती है बहुत कम होती है, इसकी हाफ लाइफ, हाफ लाइफ बहुत कम होती है, ये जो है ब्रेकडाउन हो जाता है, ये आपका ब्रेकडाउन हो जाता है। लेकिन अभी घबराने वाली बात नहीं, क्योंकि ये अपनी नियर बाई सेल में गया है। यहाँ पर ये क्या काम करेगा, एनओ जो एनओ है वो आपका जाकर के, जाकर के मिलेगा किससे, जीसी से, ग्वाइनिल, ग्वाइनोलिन साइक्लेस, ग्वाइनोलिन साइक्लेस से, जो कि क्या काम करेगा आपके जीटीपी, जीटीपी को कन्वर्ट कर देगा जीएमपी में, जहां पर आपके दो पायरोफॉस्फेट, दो आपके पायरोफॉस्फेट निकलेंगे। एंड यहाँ पर जो आपकी साइक्लिक जीएमपी होती है ये कन्वर्ट कर देगी प्रोटीन काइनेज जी को। प्रोटीन काइनेज जी क्या काम करती है, आपका रिलैक्सेशन करवाती है मसल सेल्स का, रिलैक्सेशन करवाती है मसल सेल्स का। एंड गाइस यहाँ पर आप एक बात आपको याद रखनी है कि भाई साहब ये जो आपका परफॉर्मेंस हो रहा है जहाँ से आपकी जीटीपी टू साइक्लिक जीएमपी में चेंज हो रहा है, ये कुछ सेकंड के लिए होता है। इसको दोबारा से साइक्लिक जीएमपी से आपका जो है वो जीएमपी में कन्वर्ट कर दिया जाता है, वो आपका में कन्वर्ट कर दिया जाता है by the help of a enzymes name is phosphodiesterase. Phosphodiesterase नाम के जो एंजाइम्स होता है उससे इसको कन्वर्ट कर दिया जाता है। इतनी बात समझ में आ गई। तो ये इसके स्टेप लिखे हुए हैं, पढ़ लेना। ये इसमें कुछ बताया गया है, इसको भी पढ़ लेना। वैसे वही है जो सब चीज़ मैंने आपको बताई है, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल आता है पेनाइल इरेक्शन का, ठीक है ना। पेनाइल इरेक्शन का यहाँ पर एक आपका एग्जाम्पल आता है। ये एक्चुअली एक डिजीज होती है जिसको हम इरेक्शन जिसको हम इरेक्टाइल डिसफंक्शन बोल देते हैं, इरेक्टाइल डिसफंक्शन बोल देते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जो भी मेल होते हैं वे वायग्रा का यूज करते हैं, ठीक है ना, वायग्रा का यूज करते हैं। वायग्रा एक ड्रग्स होती है एंड एक्चुअल में ये वायग्रा क्या काम करती है, वायग्रा का ये वायग्रा क्या काम करेगी वो देखने की कोशिश करो। वायग्रा ये काम करती है कि भाई साहब, भाई साहब यहाँ पर जो आपका ये यहाँ पर देखो, जिनके जिनको एक देखो भाई साहब इसको ध्यान से समझो, मैं इतनी जल्दी नहीं पढ़ा रहा क्योंकि बच्चे कह रहे हैं कि बहुत जल्दी पढ़ा रहा हूँ, लेकिन स्पीड को बना करके अब रखना पड़ेगा। यहाँ पर देखने की कोशिश करो, जो आपका वायग्रा है, वायग्रा क्या काम कर रहा है, ये एक्चुअली नॉर्मल कंडीशन में जो आपका इरेक्टाइल डिसफंक्शन है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन है, इस बीमारी में होता क्या है कि यहाँ पर जो आपकी जीटीपी से साइक्लिक जीएमपी बन रही है, ये साइक्लिक जीएमपी, ये साइक्लिक जीएमपी बहुत जल्दी, बहुत जल्दी आपकी जीएमपी में कन्वर्ट हो जाती है, प्रोटीन काइनेज एक्टिवेट ही नहीं हो पाता इरेक्टाइल डिसफंक्शन में, इरेक्टाइल डिसफंक्शन में। तो यहाँ पर आपका जो वायग्रा होता है एक्चुअल में ये आपका जो ये जीएमपी आपकी बहुत जल्दी से बननी है, जो आपका फास्फोडाइस्टेज है, जो आपका फास्फोडाइस्टेज है, फास्फोडाइस्टेज नाम के एंजाइम्स को इनहिबिट करती है, इसको रोकती है, जिससे आपकी प्रोटीन काइनेज जो है, प्रोटीन जो काइनेज होती है वो एक्टिवेट आती है, जिससे आपका मसल्स का रिलैक्सेशन होता है, ब्लड का फ्लो अच्छा होता है, तो जिस वजह से आपका जो पेनिस होता है वो आपका इरेक्ट होता है, ठीक है ना। तो ये बात थी। अब इसको मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है तो आप इसको समझ सकते हो, ठीक है ना, आप इसको समझ सकते हो। यहाँ पर देखो जो Viagra is a drugs help treat erectile dysfunction, ठीक है ना, it improves blood flow to penis. ये क्या काम करती है, ये इंप्रूव करती है कि ब्लड फ्लो आपका अच्छे से हो जाए। अगर ब्लड फ्लो, फ्लो होगा तभी आपका पेनिस इरेक्टाइल हो पाएगा। And its effect can last for up to four hours, और इसका जो इफेक्ट होता है, जो वायग्रा होता है, इसका इफेक्ट आपका लास्ट फोर घंटे तक ही होता है, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि आपने एक बार खा लिया और उसके बाद आप पूरे पूरे दिन आप जो है काम करते रहोगे, ऐसा कुछ नहीं, केवल चार घंटे आपका ये काम करता है। Erectile dysfunction is an common condition that can affect male of any age. Male with this condition are unable to Reach reach an erection of engage in sexual activity. The drugs Viagra and the and its related drugs inhibit the cyclic GMP phosphodiesterase, यानी कि जो वायग्रा होता है ये इनहिबिट करता है साइक्लिक जीएमपी फास्फोडाइएस्टरेज को, जिससे कि आपका क्या हो कि पीकेजी बन सके। अगर आपका पीकेजी, अगर आपका पीकेजी प्रोटीन काइनेज जी बनेगा तब आपका ब्लड का फ्लो अच्छा होगा, ब्लड का फ्लो अच्छा होगा, यानी कि तब आपका जो है वो पेनिस इरेक्टाइल में जाएगा, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत अच्छी बात है। ये आपकी एक एप्लीकेशन होती है जो कि होती है एनओ signalling की, एनओ signalling की। तो I hope आपको एनओ signalling समझ में आई होगी। इसके बाद हम डायरेक्ट बात करेंगे आपकी विजन के ऊपर, ठीक है ना, विजन signalling के ऊपर बात करेंगे दोस्तों। तो मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।